तो आज हम लोग बात करने वाले एक ऐसी बुक के बारे में जो आपको पर्चियस करनी चाहिए जो कि आपके केरियर पॉइंट के लिए मस्ट है भले आप एंजिन ग्राजुएट हो मेडिकल ग्राजुएट हो स्सबी की तयारी कर रहे हो आप किसी भी फीर्ड में जा रहे हो वह डोमेन क्योंकि आज का महुल कुछ ऐसा हो गया है कि आप डे बाडे शोशल मीडिया यूज करते हो ऐसा कोई भी आदमी नहीं है जो शोशल मीडिया ना यूज कर रहा हो आप जिस प्लेटफॉर्म मुझे से डिस्ट्रेक्ट हो जाते हैं तो आपको याद होगा कि नाइन्थ क्लास में जब नाइन टेंथ क्लास में लोग थे तो टीचर कहा करते थे कि शोशल मीडिया मच चलाओ एक घंटा चलाओ या फिर मच चलाओ तो उन सब प्रॉब्लम से निपटने के लिए मैं आपके बॉक है गाइस यह एक ऐसी बॉक है जिसमें आपको क्लियरली मेंशन किया हुआ है और आपको 110 सारी प्रॉब्लम का सल्यूशन इस बॉक में मिल जाएगा कभी-कभी ऐसा होता है कि शोशल मीडिया बुली होते हैं वह आपको पीछे पर जाते या फिर आप कभी-कभी आपक मैं 2-3 चीजे बता दूं कि यह बुक आपको बताएगी कि चीजे कैसे करनी है क्यों नहीं करनी किस तरीके से करनी है और सेल्फ अवेर्नेस ठीक है रॉक स्टार की प्रॉब्लम वाला एक सीन हो मुझे बहुत अच्छा लगा है और स्टार्टिंग में जब आप इस किताब क स्टार्टिंग से लाइन टो लाइन पड़ोगे तो आपको ऐसा फील होगा कि आपकी में थिंकिंग और मेंटालिटी ऑथर राइटर की मेंटालिटी दोनों से में आपको लेगा है वह आपका जुडवा वाई है जो आपकी सारी चीजे मतलब विल्कुल ही बूर्ड रहा है तो कहने का मतलब है कि कौन सी चीजों को आपको भाव देना चाहिए और कौन सी चीजों को भाव नहीं देना चाहिए तो वही चीज जो है इसमें पूरी बताई गई और यह किताब भाई टोटली वर्थिट है मैंने किताब दो बार पढ़ी मुझे बहुत अच्छी लगी और मज़ा ही आगया मुझे बुक पढ़के तो मैं भी आपको सजेस्ट करूंगा पढ़ना चाहिए तो और मैं आपके लिए दूसरी किताबे भी लाता रहूंगा ऐसे चैनल लो लाइक कर लीजिए सब्सक्राइब कर लीजिए मुझे नेक्स टाइम बाए